दश को हमारी इस खास रिपोर्ट में आज हम आपको बताने जा रहे हैं गल्स की समस्याओं की बारे में जिहां जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जादतर महिलाएं पीरेड्स के दौरान दर्थ से परिशान हो जाती हैं जिसे वो बरदास्त नहीं कर पाती है इस दर्थ से निजात पाने के लिए महिलाओं को पेन किलर का सहारा लेना पड़ता है ऐसे मैं हम आपको बताने जा रहे हैं इस दर्थ से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए आपको इस दौरान क्या नहीं करना चाहिए और क्या खाना चाहिए जी हाँ आपको बता दें क कि जब आपके पीरेट्स होते हैं तब आप दर्द को कम करने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाती है लेकिन आपको बहुत ज्यादा चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अच्छी डाइट पेट को ठीक करने और एंठन को कम करने में काफी मदद करती है इसलिए कि आप अपने खाने में हरी सबजीयों का सेवन चरूर करें इतना ही नहीं कई महिलाएं पीरेट्स के दौरान दूद से बनी हुई चीजों का सेवन करती है जिसमें सैचुरेटेट फैट पाया जाता है और इस दौरान जो दर्द होता है वो तकलीफ को और भी जादा देता है इसलिए आपको इन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए वहीं आपको यह भी बता दें कि मुह का टेस्ट बदलने के लिए जादा से जादा चटपटी चीजें खाती हैं कुछ महिलाएं इसके लिए वह सौस पटेटो चिप्स अचार का सेवन करना शुरू कर देती है जिन में नमक की मात्रा जादा पाई जाती है और इसी वज़ा से शरीर में सोडियम लेवल और भी जादा बढ़ जाता है और यूरिन की समस्या सामने आने लगती है इसके लावा अगर बात की जाए स्पाइसी फूट और ओली फूट की तो इन चीजों का सेवन आपको न करें तो बहुत ही अच्छा होगा इसके लावा आपको यह भी बता दें कि पैग्ड फूट चिप्स का सेवन ना करें यह पीरेट्स दर्द का बहुत बड़ा कारण बंते हैं पीरेट्स के समय में आप मीट खाने से भी बचें इसकी वज़ाए आप मचली का सेवन कर सकते है वहीं अगर बात की जाए वेक्ट फूट टेस्टी होता है लेकिन इसमें बहुत सारा ट्रांस फैट पाया जाता है जो कि आपके एस्ट्रोजन लेवल को बढ़ा देता है और यूट्रेस में दर्द पैदा कर देता है साथी साथ आपको ये भी बता दें कि इस दोरान आप कोल ड्रिंग का सेवन ना करें तो बहुत ही अच्छा होगा इसलिए इस तरह के ड्रिंक लेनी के वज़ाए आप नैचरल ड्रिंक जैसे की नारियल पानी का सेवन कर सकते हैं वेल आपको ये भी बता दें जाते जाते कि आप इस दोरान किन्चीजों का सेवन कर सकते हैं बता दें कि पीरिट्स के दिनों में ओमेगा 3 फैटी एसिड और इससे भरपूर चीजें ही खाएं इसके अलाबा उन्चीजों को खाना भी फायदिमंद होता है जिनमें विटामिन E पाया जाता है इस दोरान आप मैगनीजियम जिंग विटामिन B1 से भरपूर चीजों का सेवन भी कर सकते हैं जो की आपके लिए बेहदी फायदिमंद माना जाता है तो दर्श को ये थे वो तमाम चीजें जिन्हें आप इस दोरान अपने खाने में शामिल कर सकते हैं फिलहाल के लिए हम चलते हैं तब तक के लिए आप देखते रहें क्यूरिन हैल्थ रेक्स से प्राणिशी की रिपोर्ट